जीतेंगे हम ये वादा करो कोशिस हमेशा जादा करो किसमत भी रूठे पर हिम्मत ना तूटे मजबूत इतना इरादा करो जी हाँ दोस्तों अगर आप मजबूत इरादे के साथ कोई भी कारे को शुरू करते हैं तो बहुत ही अच्छा परड़ाम होता है उसका सुबा सुबा इन नई लाइनों के साथ आज आपकी एक नई कलास होगी हर दिन पुरानी लाइनों के साथ नई कलास होती थी चैप्टर सिकन्ड चल रहा है आपका डियलेट का फॉर्ट समेश्टर आप देखते हैं सब्ताह में तीन दिन सुबा चार बज़े से कुछ महत्वपूर बाते हैं जो पिछला चैप्टर आपने पढ़ा उसके बारे में याद कर लेना दिमाग खोल करके सेब कर लेना इसको सुनने का वर्ग मूल हमेशा सुनने होता है हाँ जी बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ आपको बहुत लोग जो है काफी जगा कनफ्यूज हो जाते हैं ये अगर कहीं ऐसे जीरो लिखा है न तो सोचते भाई का हो गई बहुत बड़ा फैक्ट है ये तो जीरो का वर्ग लिखा है वर्ग पुडांकों के वर्गमूल पुडांक होते हैं वर्ग पुडांकों के वर्गमूल वर्ग पुडांक मतलब जैसे दो का वर्ग आप करते हो तो क्या आता है चार आता है न चार क्या है एक वर्ग पुडांक है अब आप अगर चार का वर्गमूल करोगे तो तो 16 आएगा न, 16 क्या है, एक पुडांक है की नहीं, पुडांक मतलब जानते हो नंबर जो धन पुडांक करेड़ पुडांक वही सब होते हैं, इसके बारे में हम आपको बहुत पहले भी बता चुके हैं, माइनस अनंद से लेकर प्लस अनंद तक की संख्याओं को पुडांक अर्थात English में Integer नोलते हैं, एक का वर्ण एक होता है और एक का वर्ण मूल भी एक होता है, सबसे छोटी वर्ण संख्या जो है वो एक होती है, सबसे छोटी पूर्ल गन संख्या भी एक होती है, मतलब की जैसे हमने यहाँ पर इसको बनाया हुआ था न, यह जो इधर आप स्कॉायर होता है वो हमेशा वन होता है ये बहुत बड़ी बात बता रहा हूं याद लख ले ना इनको और कलास को पूरा देखना अगर समझना चाहते हो तो वास्तों में छोड़ के मत जाना इनी फैक्टों में दो और भी देखना बहुत ही महत्तो पूर रही है सारी जो भी लाइने हम लिख रहे हैं इनका स्क्रीन साट लेकर के सेब कर लेना अगर सीखना चाहते हो आस्तों में तो परिमिये संख्याओं के वर्ग धनातम के परिमिये अत्वा भिन होते हैं ये मंत्र बता रहा हूं आपको जैसे आप साम बिच्छू का मंत्र सीखते हैं जाड़ परिमिये संख्या होगा या फिर भिन होगा अब आप सोच रहे होंगे कि परिमिये संख्या और भिन मतलब दोनों अलग-अलग है क्या नहीं कोई भी भिन जो है वो परिमिये संख्या नहीं हो सकती है लेकिन कोई भी परिमिये संख्या जो है वो भिन हो सकती एक परकार से कै कैसे जैसे अगर सेबन बोलें या थिरी बोलें एक पर्मिय संख्या है ना लेकिन ये भिन भी है कैसे इसको आप हुआन लगा दो ये भिन बन गई न तो ये बात आप समझ गया होंगे दूसरा देखना वर्ग पर्मिय संख्याओं के वर्गमूल पर्मिय संख्या होती है अब कोई सवाल देंगे इसी पर आएगा नहीं एक भी अगर नहीं समझे रहोगे तो याद रखना और आपके परिक्षा में भी पूछा जाएगा डियलेड वाले तो दिमाग खोल करके समझना जो फोर समेश्टर में हैं क्योंकि अपकी लाश्ट बार है हाँ जी आपका अपकी ल नो होता है ना चार का वर्ग सोला होता है कि कह रहा कि वर्गमूल परमिय संख्या होती है तो मतलब वर्ग परमिय संख्या था ना नव बटा सोला इसका वर्गमूल वो तुम्हें आपको दिखाने के लिए इसको अर करके दिखाया था इसका वर्गमूल हमेशा परमिय संख जाएगा सही गलत कचीन लगाईए वर्ग पर्मिय संख्याओं के वर्ग मूल पर्मिय संख्याओं होती हैं जब आप करास लगाएगा आजाओगे न ऐसे गलत लगाएगा जाओगा जीरो बटल अड़ू मिल जाएगा तिफली अगर ज्यादा अड़ू नहीं खाना है तो ध् जबकि बिजेता जो होते हैं वो तब रुखते हैं जब वो जीत जाते हैं यहीं अंतर होता है कुछ लोग सो रहे थे अभी सुबत सुबत का टाइम है उनकी थोड़ा सा आँख जो है लग गई थी जग जाएए जल्दी से पांच सवाल आप लोगों के लिए है बताओ तो चलिए पिछले दसक में चलते हैं जब हम लोग पढ़ते थे कितना सीखा प्राइमरे में है ना मुझे तो सब याद है बताइए अभी जो हम लिख रहे थे लाइने उनको देख करके आप लोगों को नींद आ रही थी कि भाई का है जाय लिखा जा रहा है सब अब बताओ इ ईसलिए लिख रहे थे बताइए इसमें कौन साही कौन गलत जलदी से फटा फट साही गलत बताइए तुरंट किसी रीडातमक संध्या का वर्ग धनातमक संध्या होता है YES या NO कमेंट करो फट से फाइस्ट नमबर, सिकेंड नमबर, परिमिय संख्याएं अर्थात रेफनल नमबर, सदेव भिन्न संख्याएं होती हैं, रेफनल नमबर, सदेव फ्रेक्शन नमबर होती हैं, सही एकी गलत है, सूने का वर्ग एक होता है, वन का वर्ग मुल अंडरूट वन होता है, और अगल अगला सुबा चार बजे होती, कुछ लोग उठ तो जाते हैं जबरजस्ती लेकिन उनको बहुत अच्छे सनीन आती है, बहुत मस्त सोते हैं वो, लेकिन वे नहीं जान रहे हैं कि अगर अभी सोएंगे तो जिन्दगी बाद में सुलाती ही रहेगी, देखिए हम आगे भी अब पूर्डवर्ग संख्या के बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं, है न, आप जानते हो पहले से, तो बताना है इसको, बताईएगा, नहीं आएगा तो हम बताएंगे, पूर्डवर्ग संख्या किसे कहते हैं, जो लोग पिछली कलास को देखें, उनको पक्का हम न, तो पचीस में से पचीस नंबर मिलेगा, ये पूरी गारंटी हमारी होगी, और ये गारंटी मैं ऐसे फिरी में ऐसे नहीं ले रहा हूं, आप लोगों ने पिछले जो परिक्षाएं हुई थी उसमें पूरांक ला करके दिखाया था, इसलिए बोल रहा हूं, तो आज ही PVR study की class को जोईन कर लें, और न यकीन हूं तो आप देख सकते हैं, result हमारे पास है, वीडियो में भी हमने दिखाया था, अब इधर समझते चलना, प्रकृतिक संख्या और उसके घन का माल, यानि कि natural number and value of cube, अभी इसके पीछे हम आपको बहुत बड़ा राज बताने वाल clear, अगर 2 लिखोगे, 2 का cube करोगे, तो 2 का cube का मतलब 2 का power 3, कितना आएगा, 2 दुना, 4 दुना, 8, ध्यान से देखना, संख्या आमने लिखा 3, तो 3 का cube कर लो, 3 तरिका 9, तरिक 27, अभी इसके पीछे बहुत बड़ा चीज बताने वाला हूं, ध्यान से देखना, भागना मत क छोड़ के वरना कभी ना आएगा, 4 चूका 16, 16 चूका कितना होता, 64 ना, करके देखना नहीं आएगा तो बताना, ठीक ना, फिर 5 का कर लो, यहाँ पर एक बहुत बड़ा आपको रीजन बताने वाला हूं, पचम 25 पंचे, 125, याद रखना आपको ये जवानी आना चाहिए, मुझा बानी मदलब ओरल, जैसे कोई पूछे, 4 का क्यूब तो 64, बहुत से लोग अठक जाएंगे, 6 का, 6 का क्यूब मदलब 6, 36, 6 का कितना होगा, 216 होगा, बताना, 6, 6, 36, और 6, 3, 18, 3, 21, 7 का कर लो, 7, 7, 7, 7, 3, 4, आठ और 9, और 10, ये लो, 10 दहमा, सो दहमा, एक हजार, 9 का कर लो, 9, 81, 7, 7, 7, 8, 8 का कर लो, 8, 9, 4, 8, 5, 12, अब यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है, कि 10 से छोटी, सभी संख्याएं, मतलब 10 से छोटी, जो भी संख्याएं हैं, उनका जो क्यूब है, वो क्या है, मालूम है आपको, एक हजार से कम, बहुत बड़ा फैक्ट है यह, दस से छोटी, सभी संख्याओं के जो वर्ग क्यूब हैं, वो कितने हैं, एक हजार से छोटे होते हैं, याद रखना, दस से छोटी, जैसे नौ पे देखो, साथ सोनतिस हो रहा है न, आठ पे देखो, साथ पे देखो, मतलब सब क्या है, एक हजार से कम ही हैं, उपर देखो तो, और इसके बीच में अभी बहुत सारा रीजन छिपा हुआ है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप दस तक का याद कर लेते हो, तो आगे याद करना बहुत आफान हो जाता है, क्लियर ना, कोई दिक्कात, नहीं, नोट करिए, जल्दी स्क्रीन साट करिए, साइड में जो लिखा उसको ध्यान दीजिएगा, हमारे फेस्बूक पेज, पीवीर स्टेडी पर आप सारी कलास को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, वहाँ पर आपको सर्च करना होगा, फेस्बूक पर पीवीर स्टेडी, जो पेज आएगा, उसको लाइक करके फालो कर लेना, बूलना मत इसको याद रखना, कुछ जानकारियां आपके लिए इस पैसाल, एक हजार यानि की वन थाउजन, तक की पूर्ड घन पराकृतिक संख्याएं, करमसा, यही कुछ गिनी चुनी है, जो आपके सामने है, पूर्ड घन जो होती है, जैसे 1, 8, 27, 64, 125, 216, अतलब जान भयो, ये 1 का ही घन है, ये 2 का है, ये 3 का है, ये 4 का है, ये 5 का है, 6 का है, 7 का, 8 का, 9 का, और वो 10 का, बात समझ गे ना, 1000 मींस जानते हो, एक हजार, एक हजार को आप इंटरनेशनल पद्दती में 1 के भी लिख सकते हो, कुछ लोग यूटूब पे जो 1 के भी हो जाते हैं, 1 के सब्सक्राइबर होते हैं, और हाँ, एक बात और बता दूँ, आपने देखा होगा, किसी वीडियो में 1 यम भी उज लिखा होता है, या 1 यम सब्सक्राइबर, यम मतलब होता मिलियन, और कुछ लोगों के दिल में ये गुंजता है कि क्या, 1 मिलियन में 100 लाक होते हैं, वा ऐसा नहीं है, 1 मिलियन में 10 दफ लाक होते हैं, क्या होता है, 10 लाक होता है, 1 मिलियन में, और 1 लाक मतलब 100 के, 100 के मतलब 1 लाक, बात समझ गे न, यानि कि 100 हजार मिल करके 1 लाक बनता है, लेकिन 10 लाक मिल करके 1 मिलियन बन जाता है, उसी तरह का 10 मिलियन मिल करके क्या होता है, 1 मिलियन बन जाता है, तो यह सब फाइल जो सिष्टम है उसको आप मतलब समझना आगे चले हैं हाँ तो अन्य प्रकृतिक संख्या है दो तीन चार और नौसुन इन्य अन्य तक है यह आप जानते ही हो सबसे छोटी पूर्लगहन प्रकृतिक संख्या बहुत बार आपके परिक्षा में पूछा जा चु यह देखो अना गया ना हाँ दूसरा एक सबसे बड़ा जो लफड़ा होता है कि सबसे बड़ी पूर्लगहन प्रकृतिक संख्या क्या होती जैसे कहा जाए दुनिया में हम सबसे बड़े हैं तो ऐसा कभी नहीं कहना चाहिए आपने उपंकितिया सुना है मैं करूं मैंने कि या ऐसा कभी न बोल तेरे बिन भी चलती रहेगी यह दुनिया बड़ी अनमोल तो यहां पर कहने का हमारा मतलब यह है कि सबसे बड़ी पूर्लगहन प्रकृतिक संख्या कभी हो ही नहीं सकती है आप कहोगे चलो सबसे बड़ी पूर्लगहन प्रकृतिक संख्या एक हजार ह तो अगला कोई कहेगा पांच हजार है अगला कहेगा दफ अजार है नहीं दफ लाख है पचीस लाख है तो यह पढ़ता जाएगा मतलब अनंथ हो सकती है कोई निश्चित नहीं है कि सबसे बड़ी पूरुडगर्ण प्राकृतिक संख्या क्या है और ये भी नहीं पता है कि सबसे बड़ी संख्या क्या होती है क्योंकि संख्या की गिंती आप अपने जरूरत की हिसाब से बहुत कर सकते हो लेकिन हम लोग बच्पन में किवल सव तक गिंते थे और उसी के लिए बहुत मार पढ़ती थी गिंती नहीं आती थी तो गुला हो क्या बोलते हैं गुंडा बनाके वहां गिना आ जाता था चारो तरप से गोला बनाके बीच में खड़ा होके गिनाता था वन दहाई वन काई दस एक ग्यारा वन दहाई दो काई सुना है न आपने बहुत मज़ेदार फंसन होता था यह बाबु रोज एक सेलिबरेसन होता था पिछले 15 मिनट से आप पढ़ रहे हैं अब हम आपको एक मज़दार बात बता दे बसा एक मिनट के लिए थोड़ा सा बकवास होगा भागना मत सोच रहों कि काहे बना यह जो भी मैंने बताया था ना अच्छा आप लोगों में से कौन-कौन यह देखा हुआ है और इसमें पढ़ा हुआ है पहले जब हम लोग छोटे थे बगीचे में हम लोग की पढ़ाई होती थी आपको हमने स्कूल भी दिखाया था वीडियो भी दिखाया था जिनको नहीं दिखा है भी तक जो कमेंट करेंग उनको दिखा दिया जाएगा तो वहां पर बगीचे में पेड़ क नीचे क्या होता था एक बड़ा साइसे गोला बनाते थे कैसे लड़के खड़े होते थे लड़के लड़कियां जो भी स्टूडेंट होते थे चोटे चोटे चारों तरब से बीच में खड़ा होके गिनाता था क्या गिंती पहाडा कविता जो भी होता था और सब आगे को मु परकार से जब याद आता है तो लेकिन अब तो वहां पर बहुत गड़बड़ हो चुका है अब परते हो राक अब परते हो चुका है अब परते हो चुका है किसी संख्या का गहानमूल वा संख्या होंगें किसी संख्या होती है जो आया तो इसका क्यों अब परते हो चुका है कुछ रासाइनिक होती है जो पुना अपनी पुरानी आवस्था में लौड़ सके और रासाइनी क्रियाए वह होती है जो पुना अपनी आवस्था में ना लौड़ सके जैसे अगर कोई कि बेक्ती बुड़ा हो गया तो बुड़ा फेवर्चा नहीं बन सकता है वह परमिय संख्या या कब है उसके लिए एक सर्थ है जब यक्स का स्क्वायर इकोल वाई होगा ये तो अब आप समझ गे होंगे उपर वाला नियम ही था इसको सार्ट में कहा गया उसको थोड़ा बड़ा सा था बस इतने ही था ठीक ना कोई भी पर्मिय संख्या यक्स पर्मिय संख्या वाई का घर कर दो कर नहीं सकते क्योंकि आपके सिलेबस कर नहीं सकते क्योंकि आपके सिलेबस